So hey guys welcome back to my channel. So guys आज का video बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट होने वाला है, मेक श्योर video एंड तक देखिएगा। सो गाइज आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं yakeen 2024 के बारे में। तो जो लोग भी ड्रॉपर स्टूडेंट है, जो ट्वेल्थ पास आउट हो चुके हैं, तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं PW के तरफ से एक नया बैच अनाउंस किया गया है neet 2024 के लिए। ये एक Dropper Batch है, तो अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हो चुके हैं तभी इस वीडियो के देखिएगा, क्योंकि ये एक Dropper Batch है neet 2024 के लिए। तो आज के इस वीडियो में हम पूरा डिटेल में बात करेंगे, क्या कोर्स डिटेल है, क्या फीस स्ट्रक्चर है, कौन-कौन से टीचर आपको पढ़ाएंगे, कब तक आपका कोर्स चलेगा, जो भी कुछ इन्फॉर्मेशन होगा सब कुछ आपको इस वीडियो में देखने के लिए मिलेगा और कितना आपको डिस्काउंट मिलेगा अगर अभी आप इस बैच को परचेज करते हो तो। तो वीडियो पे एंड तक बने रहिएगा। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये एक Dropper Batch है yakeen 2024। ये पहला बैच स्टार्ट हो रहा है जो कि neet 2024 के लिए एक फुल प्रॉपर Dropper Batch है। 10 अप्रैल 2023 से ये बैच आपका स्टार्ट होने वाला है। Live class, PDF notes, quizzes and many more feature आपको इस बैच में मिलने वाले हैं, जो अभी आगे हम वीडियो में बात करेंगे। तो गाइज आपका जो ये Dropper Batch yakeen 2024 है, 10 अप्रैल 2023 से स्टार्ट होने वाला है और जब तक आपका neet 2024 का पेपर नहीं होगा तब तक आपके पास यकीन का एक्सेस रहेगा ताकि आप क्लास कर सको। तो गाइज ये जो बैच है ये लाइव क्लास वाला बैच है, तो इसमें आपको रिकॉर्डेड फॉर्म में नहीं पढ़ना पड़ेगा, लाइव टीचर के साथ इंटरेक्ट करके आप पढ़ाई कर सकते हो। लेकिन अगर किसी कारणवश आप लाइव क्लास नहीं कर पाते हो, क्लास आपका छूट जाता है, तो जो भी लाइव क्लास होगा उसका रिकॉर्डेड फॉर्म में शाम तक PW ऐप पे आपको वीडियो मिल जाएगा। तो अगर आप लाइव क्लास नहीं कर पाते हो तो आप रिकॉर्डेड फॉर्म में भी देख सकते हो। जैसे जैसे आपका पढ़ाई होता जाएगा, टॉपिक वाइज या चैप्टर वाइज आपको डीपीपी देखने के लिए मिलेगा, डीपीपी क्विजेस फॉर्म में भी आपको मिलेंगे और साथ ही साथ डीपीपी का वीडियो सॉल्यूशन भी आपको मिलेगा, ताकि अगर कोई क्वेश्चन में आपको डाउट है तो आप वीडियो सॉल्यूशन देख के अपना डाउट को क्लियर कर पाएं और एक भी डाउट आपके दिमाग में ना रहे। सब्जेक्ट्स का बात करें तो जैसा कि आप सभी को पता है कि नीट के लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी पढ़ा जाता है, तो इस बैच में भी आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी पूरा कंप्लीट सिलेबस इलेवेंथ और ट्वेल्थ का करवाया जाएगा, जो भी नीट के लिए सफिशियंट रहेगा सब कुछ आपको इस बैच में करवाया जाएगा। अगर क्लासेस का बात करें तो वीक में 6 दिन आपका क्लासेस यहाँ पे लगने वाला है। एक दिन में आपका 3 क्लास होगा, जो कि फिजिक्स, केमिस्ट्री या बॉटनी, फिजिक्स, केमिस्ट्री या जूलॉजी। तो एक दिन में यहाँ पे आपके पास 3 क्लास होने वाले हैं इस बैच में। साथ ही साथ यहाँ पे आपको डाउट काउंटर क्लास का भी ऑप्शन मिलता है। अगर आपको डाउट क्लियर करना है तो आप टीचर के साथ लाइव इंटरेक्ट करके उनसे बातें करके और अपना डाउट को क्लियर कर सकते हो। ये जो बैच आप परचेज करोगे yakeen 2024, इसका एक्सेस तब तक आपके पास रहेगा जब तक कि neet 2024 कंप्लीट।
नहीं हो जाता है। अगर फीस स्ट्रक्चर का बात करें तो yakeen 2024 का जो फी है वो होता है 4900, लेकिन अगर अभी आप इसका सब्सक्रिप्शन लेते हो तो अभी आपको 12% का डिस्काउंट मिलता है, जिसके कारण आपका फी हो जाता है 4200। तो अगर अभी आप इसका सब्सक्रिप्शन लेते हो तो 12% का डिस्काउंट मिलेगा और आपका जो फी रहेगा वो रहेगा बयालीस सौ रुपये। और साथ ही साथ इसके साथ आपको खजाना का भी एक्सेस मिलता है। अगर आपको नहीं पता है कि खजाना क्या होता है तो उसके बारे में भी मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा डिटेल बता देता हूँ। तो गाइज अगर आप यकीन का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो एक पार्टिकुलर टीचर एक सब्जेक्ट के लिए आते हैं। अगर जूलॉजी के लिए मनीष दुबे सर आते हैं तो आपको पूरा जूलॉजी उन्हीं से पढ़ना है। लेकिन खजाना में आपके पास मल्टीपल टीचर्स के ऑप्शन होते हैं, आप किसी भी टीचर से कोई भी चैप्टर पढ़ सकते हैं। तो गाइज ये बेनिफिट होता है खजाना का। तो अगर अभी आप यकीन का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो उसके साथ खजाना का भी सब्सक्रिप्शन आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। तो गाइज अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि मुझे ये बैच क्यों ज्वाइन करना चाहिए। तो गाइज अगर आप क्लास ट्वेल्थ पास हो चुके हैं और neet 2024 का एस्पिरेंट है तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इस बैच में आपको पूरा नीट का सिलेबस कंप्लीट करवाया जाएगा। गाइज अगर मीडियम का बात करें कि ये जो बैच है ये किस मीडियम में होने वाला है, तो गाइज देखो ये इंग्लिश मीडियम में होने वाला है, ना हिंदी होने वाला है ना इंग्लिश होने वाला है। इसका ये मतलब होता है कि जो भी राइटिंग फॉर्मेट रहेगा, जो भी आपके मॉड्यूल्स रहेंगे, जो भी डीपीपी रहेगा, जो भी टीचर बोर्ड पे लिखेंगे वो इंग्लिश में लिखेंगे, लेकिन फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग, ताकि आपको ज़्यादा क्लियरिफाई हो सके, ज़्यादा आप अच्छे से पढ़ पाओ, समझ पाओ, उसके लिए वो आपको हिंदी में समझाएंगे। तो गाइज इन दोनों को मिला के बन जाता है इंग्लिश सब्जेक्ट। तो गाइज इन दोनों को मिलाकर बन जाता है इंग्लिश। तो आपका जो मीडियम होने वाला है वो इंग्लिश होने वाला है। जो भी आपको लिखवाया जाएगा वो इंग्लिश में लिखवाया जाएगा, लेकिन टीचर आपको हिंदी में समझा समझा के पढ़ाएंगे। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि हमारे अपलोड्स की सारी नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलती रहे। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते किसी और दिन किसी और वीडियो के साथ।